जय हिंद दोस्तों, आर्मी और एसएससी जीडी के इस स्पेशल क्लास में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं हूं शिवा और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय सेना यानी कि इंडियन आर्मी का पहला जनरल कौन था? ठीक है, यहाँ पर पहले जनरल से मतलब है कि भारतीय सेना का पहला भारतीय जनरल कौन था। तो क्वेश्चन नंबर वन के ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा option D, field marshal K M Cariappa. Field marshal K M Cariappa भारतीय सेना के पहले जनरल थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number two, Victoria Memorial कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके मुंबई, दिल्ली, कोलकाता और चेन्नई। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में दस क्वेश्चंस होंगे और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का जवाब आता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और लास्ट में आपके दस में से कितने क्वेश्चंस ठीक हुए वो भी कमेंट करके जरूर बताएं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, कोलकाता। तो विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर है? कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, भारतीय सेना का वर्तमान में सेना अध्यक्ष कौन है? दोस्तों ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, इंडियन आर्मी का जो रिटन एग्जाम होता है, आप यकीन मानिए कि ये क्वेश्चन आपको हर बार रिपीट होता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, तो इंडियन आर्मी का वर्तमान में सेना अध्यक्ष कौन है? ठीक है, तो ऑप्शन है आपके general Manoj Mukund Naravane, general Bipin Rawat, option C है जनरल बी के सिंह और ऑप्शन डी है जनरल विक्रम सिंह। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा option A, general Manoj Mukund Naravane. Question number four है, जापान की संसद का नाम क्या है? ये भी दोस्तों जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार ये क्वेश्चंस आपके डिफेंस के जो एग्जाम्स होते हैं उनमें रिपीट होता रहता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये क्वेश्चन है कि जापान की संसद का नाम क्या है? ऑप्शन है आपके कांग्रेस, ड्यूमा, डाइट या फिर असेंबली। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है दोस्तों कि क्वेश्चन नंबर फोर का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, डाइट। जापान की संसद का नाम क्या है? डाइट।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारतीय थल सेना का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? मतलब इंडियन आर्मी डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके पंद्रह जनवरी, आठ अक्टूबर, चार दिसंबर या फिर आठ अक्टूबर। तो भारतीय थल सेना दिवस मनाया जाता है दोस्तों पंद्रह जनवरी के लिए। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए पंद्रह जनवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों हमारे चैनल पर सुबह दस बजे डेली जनरल नॉलेज की जो वीडियो है वो अपलोड की जाती है और ये जो वीडियो है इसमें जो भी क्वेश्चंस होते हैं वो आपके आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और एसएससी जीडी के अंतर्गत आने वाली सभी फोर्सेस के जो रिटन एग्जाम हैं उनके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाई जाती है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत मेहनत से बनाता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों को भी बोलना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel Shiva online class से जुड़ सकते हैं। वहाँ पर दोस्तों आपके लिए डेली एक पीडीएफ मिलती रहती है और ये पीडीएफ आपके लिए बिल्कुल फ्री होती है, इसके लिए आपको कोई भी चार्ज देना नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विश्व का सबसे छोटा देश है। ऑप्शंस हैं वेटिकन सिटी, जर्मनी, इंडोनेशिया या फिर नेपाल। तो वर्ल्ड का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका वेटिकन सिटी। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए बता दें कि सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी और सबसे बड़ा देश आपका होता है रूस। ठीक है, रूस विश्व का सबसे बड़ा देश और वेटिकन सिटी विश्व का सबसे छोटा देश है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, तो ऑप्शन है आपके पेरिस, ऑप्शन बी है ढाका, ऑप्शन सी है New York and option D है काठमांडू। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी काठमांडू। अब यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ कि अगर ये क्वेश्चन आता है कि सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है तो आप लगाएंगे टिक काठमांडू नेपाल में। और अगर ये क्वेश्चन आता है कि सार्क की जो पहली बैठक हुई थी वो कहाँ हुई थी, तो वो पहली बैठक हुई थी दोस्तों, सार्क का जो पहला सम्मेलन हुआ था वो हुआ था ढाका बांग्लादेश में। ठीक है, तो यहाँ पर इनमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। अगर पहली बैठक आती है, पहला सम्मेलन आता है सार्क का तो पैर तो ढाका बांग्लादेश, और इसका मुख्यालय कहाँ पर है तो काठमांडू नेपाल में। ठीक है, ओके, क्वेश्चन नंबर एट है, रेडक्लिफ रेखा किन देशों के मध्य स्थित है? रेडक्लिफ रेखा किन देशों के मध्य स्थित है? ऑप्शन हैं आपके भारत और पाकिस्तान के, भारत और चीन, अमेरिका और कनाडा, पाकिस्तान और बांग्लादेश। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन ए, भारत और पाकिस्तान। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत और पाकिस्तान का जब विभाजन हुआ था तो उस रेखा का नाम पड़ा था, भारत और पाकिस्तान के बीच में जो रेखा है उसका नाम रेडक्लिफ रेखा। ठीक है, इसी रेखा से भारत और पाकिस्तान के लिए उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजित किया गया था। एक बात आपको और बता दें, यहाँ पर भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर क्वेश्चन आता है तो रेडक्लिफ रेखा, और भारत और चीन के बीच में अगर क्वेश्चन आता है तो आपका मैकमोहन रेखा है। ठीक है, तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, भारत और चीन मैकमोहन और भारत और पाकिस्तान रेडक्लिफ रेखा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा धर्म अपनाया था? ऑप्शंस हैं ईसाई, ऑप्शन बी बौद्ध धर्म, ऑप्शन सी जैन धर्म एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य ने जो धर्म अपनाया था वो था जैन धर्म। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है ऑप्शन सी जैन धर्म। और आज की वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट और लास्ट क्वेश्चन है, भारत में आने वाला प्रथम चीनी यात्री कौन था? ठीक है, ऑप्शंस आपके हैं फाह्यान, हेनसांग, मेगस्थनीज या फिर अलबरूनी। तो दोस्तों आपके लिए बता दूं, आपके एक ही दो क्वेश्चन का यहाँ पर एक ही आंसर होगा। ठीक है, अगर आपके क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि भारत में आने वाला प्रथम चीनी यात्री कौन था तो भी फाह्यान, और क्वेश्चन आता है अगर कि भारत में आने वाला प्रथम विदेशी यात्री कौन था, फिर भी फाह्यान है। ठीक है, आपके यहाँ पर दो क्वेश्चन क्लियर होते हैं, भारत में आने वाला प्रथम चीनी यात्री और भारत में आने वाला प्रथम विदेशी यात्री। आपको दोनों ही कंडीशन में फाह्यान के लिए आंख मीच के टिक कर देना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर काफ़ी लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और यहाँ पे मैगस्थनीज के लिए टिक कर देते हैं, लेकिन भारत में आने वाला प्रथम यात्री, प्रथम विदेशी यात्री और प्रथम चीनी यात्री दोनों ही फाह्यान थे। ठीक है, तो ये थे आज के दस क्वेश्चन। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।